हेलो, हाय, नमस्ते। Love Infinite चैनल में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। डिवाइन फेमिनाइन अगर सेपरेशन में है या अभी भी उनसे बात हो रही है लेकिन ऑन ऑफ की सिचुएशन चल रही है, कभी ठीक बात होती है कभी नहीं होती है, तो ऐसे में वो अपनी वैल्यू को समझ नहीं पाती हैं कि मेरी वैल्यू क्या है, मैं सही कर रही हूँ कि नहीं। Divine feminine energy too much giving होती है। बार बार ये मैं बताती हूँ कि टू मच गिविंग ना करें, उतना ही दें दूसरों को, चाहे वो डिवाइन मस्कुलाइन हो, जितना आप अपने पास थोड़ा बहुत रख भी सकें। एनर्जी की भी बात कर रही हूँ, पैसे की भी बात कर रही हूँ, अपने समय की भी बात कर रही हूँ। तो हर किसी को उड़ेल उड़ेल के देने का मतलब आप डिवाइन फेमिनाइन बहुत अच्छी नहीं कहलाएंगी, क्योंकि जब तक आप बैलेंस नहीं करेंगी ना तब तक लाइफ बिल्कुल आपके लिए बार बार एग्जॉस्टेड फील होगी। आप बार बार हर किसी को देकर अपना टाइम, अपना पैसा, अपनी एनर्जी, अपनी अच्छी बातें उन्हें सीख देकर, किसी को भी, चाहे डिवाइन मैस्कुलाइन को भी, तो आपको ये लगेगा कि इतना सब कुछ तो कर दिया इनके लिए, मर मर के भी काम कर दिया है, कोई अप्रिसिएशन तो छोड़ो, कुछ मीठे बोल भी नहीं मिलते, उल्टा कुछ ब्लेम ही मिल जाता है। तो यहाँ जब अगर इस तरह की सिचुएशन हो रही है आपकी, तो आपको अपनी वैल्यू बनानी पड़ेगी। अपनी वैल्यू बनाने के लिए आपको क्या-क्या करना होगा। समटाइम हमें ये पता ही नहीं होता कि हम अपनी वैल्यू किस तरह से बढ़ाएं। कई बार हम रिजिड से हो जाते हैं लेकिन ज़्यादा देर तक उस पर टिके नहीं रह पाते हैं। डिवाइन फेमिनाइन के लिए ये अक्सर मुसीबतें आती हैं, वो अपने आप से ही जीत नहीं पाती, अपने आप को ही वैल्यू देने में उन्हें तकलीफ होती है। तो अगर आप अपने लिए वैल्यू बनाना चाहती हैं देन आपको फोकस रहना होगा, अपने ऊपर फुली फोकस रहना होगा, अपनी इन वैल्यू को बढ़ाना होगा। कैसे? मनी के थ्रू। जितना हो सके आप अर्न करने की कोशिश करें। कई लोग कहते हैं हम तो हैं ही घर में बैठे हुए, हम हमने तो कभी कमाने बाहर ही नहीं गए, हम तो जॉब का एक्सपीरियंस ही नहीं है। सिर्फ जॉब कहीं बाहर जाके किसी की नौकरी करके ही पैसा नहीं आ सकता। आप अपने अंदर वैल्यू ढूंढें, अपना स्किल्स ढूंढें, मुझे बेसिकली क्या आता है, क्या मैं कुछ ऐसा अपने स्किल्स को बेच सकती हूँ किसी भी तरीके से जिससे कि थोड़ी बहुत अर्निंग हो। तो यहाँ से आपकी वैल्यू आप अपने आप को करने लगेंगे कि वाह, मेरे अंदर ये आर्ट वर्क है, मैंने ये आर्ट वर्क को सेल किया, किसी एग्जीबिशन में लगाया, कहीं लगाया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी आप काम कर सकते हैं। तो बस थोड़ी सी हिम्मत की देर होती है। दूसरा पॉइंट मैं यही कहूँगी कि आपको शो ऑफ नहीं करना चाहिए। जब आप अपना वैल्यू देना शुरू करते हैं तो अपने आप को शो ऑफ से आपको दूर रखना पड़ेगा अपने आप को। तो शो ऑफ किसी भी तरह का, चाहे कई समटाइम क्या होता है कि डिवाइन फेमिनाइन स्पिरिचुअल जर्नी में जाने लगती हैं तो सबको बताने लगती हैं कि मैंने इतनी जाप की है, इतना वो किया, इतना माला जाप किया, इतने हज़ार मेरे मंत्र हो चुके हैं, इतने लाख मैंने मंत्र कर लिए हैं। ऐसा करने से आपके मंत्रों की शक्ति बहुत कम हो जाती है।
और फिर आप ये भी सोच सकते हैं कि इतने लाख जाप तो कोई भी नहीं करता, फिर भी मैंने किए, लेकिन मुझे वो रिज़ल्ट नहीं मिला जो मैं चाहती हूँ, जो मेरी वैल्यू है। तो इसीलिए कभी भी किसी भी तरह का शो ऑफ ना करें। तीसरी बात मैं ये कहूँगी कि किसी को इम्प्रेस करने की कोशिश ना करें। इम्प्रेस करना अंग्रेज़ों की कहावत है, फर्स्ट इम्प्रेशन जो है ना वो बहुत अच्छा होना चाहिए। इम्प्रेशन का मतलब आप किसी को जस्ट ऐसे ही बाहरी रूप से प्रभावित करेंगे, जबकि आपको क्या करना है, अगर आपके अंदर एक रोशनी है, आपकी सोल में ही इतनी ताकत है, तो आपके चेहरे पर ऑटोमेटिकली चमक होगी, दुनिया देखकर अपने आप ही इंस्पायर हो जाएगी। इम्प्रेस नहीं होगी, इंस्पायर हो जाएगी। तो बेसिकली हमें किसी को प्रभावित नहीं करने के लिए लालसा में रहना चाहिए कि नहीं उसको भी प्रभावित करना, ऐसा दिखूं, ऐसा बोलूं, ऐसा सजूं संवरूं कि दूसरा ऐसे देखकर प्रभावित हो जाए, क्या मिलेगा उससे? लेकिन नेक्स्ट टाइम जब आप नेचुरल वे में होंगे तो वो प्रभावित नहीं होगा। तो प्रभावित करना और प्रेरित करना दोनों ही अलग बातें हैं। तो इम्प्रेस करने के बजाय इंस्पायर करेंगे पीपल को तो वो ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। अब इंस्पायर करने की भी सोचनी नहीं है, अपने आप को इतने अच्छा बनाएं, इतनी अच्छी सोल को जागृत करें कि दूसरा इंस्पायर हुए बिना रह नहीं पाए। चौथी बात मैं यही करूँगी कि आपको बिल्कुल रेडी टू पे प्राइस, तब आपको अपने समय का ज्ञात होना चाहिए कि पे प्राइस का मतलब आपको इसकी कीमत चुकानी होगी अगर आपको कुछ पाना है तो। जैसे कि नो पेन नो गेन कहते हैं ना, तो जब तक आपने कुछ पेन नहीं हासिल किया तब तक कुछ गेन भी नहीं होगा। इसी तरह से अगर आप स्पिरिचुअलिटी में चले गए, साधक बन गए, गुरु बनना चाह रहे हैं, बहुत मंत्रोच्चारण करना चाह रहे हैं, या फिर एनजीओ खोलना चाह रहे हैं, ह्यूमैनिटेरियनिज्म का वर्क कर रहे हैं, तो आराम से करते रहें, श्रद्धा से करते रहें, ग्रेटिट्यूड में रह के करें, बिल्कुल थैंकफुल रह के काम करना शुरू करें और अपना मैक्सिमम टाइम इन चीज़ों में लगाएं, बजाय कि वो क्या कह रहे हैं, क्यों नहीं फ़ोन आ रहा, क्या रिप्लाई आया, क्यों नहीं आया, कम क्यों आया, इतनी लेट रिप्लाई क्यों आया, इतना सोचने के बजाय आप वो सारा टाइम अपने ऊपर लगाएं। देखिए शुरू में बहुत मुश्किल होता है, बार बार दिमाग वहीं जाता है, तो ये थोड़ी कि दिमाग वहाँ जा रहा है तो हम दिमाग के उसमें बहते चले जाएं, फिर तो क्या निकलेगा, कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा। अपने दिमाग को कंट्रोल करना ही सबसे बड़ा और मुश्किल काम है, लेकिन नामुमकिन काम नहीं है। एक बार करके देखेंगे फिर आप नीचे नहीं आएंगे। एक एक बार हायर एनर्जी में आ गए तो फिर आप लोअर एनर्जी में नहीं आना पसंद करेंगे। आपका दिमाग अपने आप ही कहेगा अरे ये क्या कर रहे हो, है ना। फिफ्थ चीज़ यही बताऊंगी कि जितना हो सके अपने आप अपने ऊपर भरोसा रखें और रिस्पेक्ट करें हर किसी की, इवन पैसे की भी। डिवाइन फेमिनिन पैसे की रिस्पेक्ट कम करती हैं। जी हाँ, मैं ये मान सकती हूँ, ये मैं जान सकती हूँ, ये मैं आपको कह सकती हूँ, क्योंकि होता ऐसे ही है। पैसे की वैल्यू कम करती हैं का मतलब ऐसा नहीं है कि मेरे कहने का मतलब है पैसे को यूँ ही दे देती हैं, तुम्हें चाहिए ये लो दो लाख, ये तुम्हें चाहिए ये लो एक लाख, ये तुम्हें चाहिए ये लो, दे देती हैं, दे देती हैं बिना ये सोचे कि मेरे पास कुछ रहेगा कि नहीं। यही मैं बता रही हूँ, too much giving, too much forgiveness, very very dangerous to the divine feminine energy. इस एनर्जी में आप मेल हैं फीमेल हैं, जितना ज़्यादा किसी को ओवर गिविंग करते हैं, ओवर थिंकिंग करते हैं, ये किसके लिए नुकसानदायक है? दूसरे के लिए थोड़ी है। दूसरे को तो आप फिर ये कहेंगे देखो उसने पैसे लिए अब वो मुकर गया, कोई भी, कोई भी थर्ड पार्टी। तो ऐसे ही किसी को आपने इतना टाइम दिया, इतना ढेर सारी मेहनत करी उसको सुधारने में, और उसी ने आपको ब्लेम कर दिया। ऐसा क्यों होता है? अच्छे लोगों के साथ बुरा ही क्यों होता है? वो इसलिए होता है कि अच्छे लोग अपनी वैल्यू को थोड़ा सा कम आंकते हैं। तो डिवाइन फेमिनाइन के साथ अक्सर ऐसा होता है कि मैंने क्या करना है पैसों का, मुझे तो बैंक अकाउंट की भी ज़रूरत नहीं है। ऐसा होता है। और जब तक ठोकर नहीं लगती, बार बार नहीं लगती, बार बार नहीं लगती ना, तब तक वो उनके दिमाग में घुसता नहीं, और फिर वो समझने लगती हैं। तो फिर उनकी जो जीवन है वो दूसरी तरफ फाइनेंशियल वाइज भी अच्छा होने लगता है। मेरे कहने का ये मतलब है। अदरवाइज़ यही होता है कि कोई बात नहीं, मेरा तो घर है, चलो ठीक है, तुम ही सब ले लो, तुम्हारे बलबूते मैं जी लूँगी। ये वाली चीज़ होती है कि मुझे क्या करना है, मुझे तो घर भी नहीं चाहिए, लो ये लो तुम ही ले लो। इवन डीएम को भी दे देती हैं, मेरा तो अब कोई है नहीं, तो ये पैसे बंगड़ा बंगला गाड़ी सब तुम ही ले लेना। इतना ओवर गिविंग करने की ज़रूरत नहीं है, अपने वैल्यू को इतना नीचे गिराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सिर्फ पैसे से ही नहीं होता है, जो मैंने सभी पॉइंट्स बताए हैं उन तरह से उन सभी चीज़ों से आपको बचना चाहिए और अपने आप को, अपनी सोल को इन्हेंस करना चाहिए, ताकि इस धरती से जब हम जाएं तो लोग ये कहें कि इसे नहीं जाना चाहिए था, <laughs> इसकी हम, इसे हम मिस करेंगे। तो हम एक ऐसा इंसान बने जो कि हम दूसरों को इंस्पायर कर पाएँ, ना कि इम्प्रेस कर पाएँ, ठीक है। Thank you so much.